आगे, sociology and political science, again you can take a break, हमारा ठीक है 15 minutes का वीडियो हो चुक है already, you can take a break and maybe go back and revise, जितनी बार रिवाइस करते होगे, मैं आपका test भी लूँगा, अभी आने वाले एक दू दिन में we will have a test and I'll ask you a few questions, let's see, कि how do you people perform and किताब पढ़ रहे हो कि नहीं पढ़ रहे हो बहुत कुछ, क्यो पहले मैं वो कर लूँ, फिर मैं यह करूँगा, ज्यादा अगर आप इस चकर में पढ़ते हो, तो I'm telling you a lot disastrous हो जाता है, कि जो चीज़े रह जाती है, वो रही जाती है, तो sociology and political science, अब आपको मैं एक ऐसी line दे रहा हूँ, generally बहुत सारी जगाओं पर you will see, कि वो line use होगी, जै Integiate context क्या था, कि क्या हुआ एकदम से, क्या हुआ था, French Revolution हुई थी, French Revolution हुई थी, उससे बहुत political uphevel हुआ, समाज एकदम तहस नहस हुआ हुआ हुए, लोगों में बहुत ही chaos है, लोगों में बहुत ही anxiety है, वो चाह रहे हैं कि please, जो thinkers हैं, वो चाह रहे हैं, कि हम ऐसे कुछ uphevel में है, French Revolution, और ये particular line है, आप इतनी बार use करोगे, कि अपने various answers के लिए, क्योंकि, जिस बी चीज़ का जनम होगा, जिस social को हर चीज़ पर डाल दो, कि social philosophy के साथ जोड़ दो, economy के साथ जोड़ दो, जहां मरें जोड़ दो, कि शुरुआत कहां पे हुई, birth of social lies in political uphevel, birth of social lies in philosophy, ठीक है, कि लोगों को philosophically, society को understand करना था, तो philosophy से जोड़ देना, ठीक है, birth of social lies in anthropology, anthropology क्यों होता है, गाउं में या छोटी societies में जाके, अगर आप study करते हो, anthropology कहलाती है, तो जहां भी जो भी subject की बात हो रही है, जो भी paper में, paper में आपसे एक ही बूचेंगे, सारे तो पूच सेब भी आ रहेंगे, आप उसको justify भी कर दोगे, ओके, चलो, आगे बढ़ते हैं, birth of social related to political upheaval of french evolution, concepts कहां कहां यूज किये, concepts मार्क्स ने यूज किये, मार्क्स बोलता है कि अगर capitalism को खाड़ फैंक रहे है, तो हमें political बदलाव करने होंगे, तभी ही communism आपाएगा, हम पढ़े अगे detail में, ठीक है, वेबर बोलता है, कहां पर यूज कर सकते हो, आप जो political science में सोचो, bureaucracy में, power को समझने के लिए, हमने chapter अपना politics वाले में discuss किया हुआ है, then politics वाले chapter, पूरा politics वाला chapter ही है, जो मैं आपको एक तरह से summarize कर रहा हूँ, परेटो, मॉस्का, रॉबर्ट माइकल् ये सब ही जो various theories देते हैं, अपने democracy की theory, elite theory, oligarchy, सब वहीं पर ही given है, कि कैसे जूड़ी हैं चीज़ें आपस में, आप जाके chapter अपना जब 7 पढ़ोगे, politics वाला, ये सब चीज़ें आपको clear होंगी, जिसनों ने पढ़ चुके हैं, and I'm sure कि वो थोड़ा relate कर पा रहे होंगे, Parsons, Parsons हम पढ़ेंगे detail में, AGIL model, AGIL में Parsons क्या बोलता है, कि goal, जो G है, goal कौन दे रहा है हमें, politics, politics हमें goals दे रही है, इगनू से हमने ये बारो किया है, क्योंकि बहुत सारे देखा Delhi में notes हैं, उसमें थोड़ी यहां confusion है, तो let us go back to the basics, basics क्या हैं, इगनू, इगनू में AGIL में G is politics, कि goal कौन दे रहा है समाज को, politics दे रही है, then dependency theory, chapter 10 में पढ़ेंगे, Wallerstein, Wallerstein ने हमें बताया कि किस तरहां से America वगारा जो हैं, ये क्या करते हैं, ये core में रहते हैं, America वगारा, इसके आज पास कि जो countries हैं, उनको periphery countries बोलता है, periphery, कि जो periphery पे हैं countries, America वगारा जो core countries है इन्होंने periphery वालों को अपने उपर dependent बनाया हुआ है, कि इसके मिना रही नहीं सकते, तो उसने क्या बोला कि किस तरहां से international level की जो politics है, वो सामाजिक तरहां से गवर्न हो रही है, sociology की help से गवर्न हो रही है, आगे, Coleman's ने बोला कि developing areas की politics अलग तरहां से चलती है, वो developing areas की politics ह आज कल कहते हैं कि major politics है, जो develop हो चुके हैं उस पर तो कि politics हो ही नहीं रही, जिनकी development होनी है, उसको लेकर politics हो रही है, देखो आप भी India में वापस लेकर आओ, इंडिया में क्योंता है, इंडिया में चलता है, सबका साथ, सबका विकास, तो वही है ना कि विकास की बात हो रह ध्याट्स में देखते हैं, जैसे caste का, जेंडर का, ethnicity, latitude मतलब जैसे मैं पंजाबी हूँ, यह हर्यानवी हूँ, मैं माराटी हूँ, यह ethnicity कहलाते हैं कि class का अमीर लोग मेरे साथा आए, गरीम लोग मेरे साथा है, जो ऐसे भी मेरे साथा है, class, class is economic, religion का use, यह सब क्या चीज़ है जिनका politics में बहुत ज़ादा use है and even की जो political behavior कैसे predict करते है voting pattern किस तरह से रहेगा syphology जाके go and google इसका मतलब क्या word का syphology का आपको काफी अच्छा लगेगा पढ़के इसके बारे में syphology की vote कैसे किसको पढ़ी है उसके हैसाब से voting pattern politics में किसका user है sociology का भी यहाँ पर अच्छा इस cast के इतने लोग रहते हैं तो इसको इतनी votes पढ़ी होंगी यहाँ पर यहाँ फिर लेट से कि development का मुद्धा है इसको इतनी vote पढ़ी होंगी चीजे हैं क्या सामाजिक चीजे हैं जो politics को govern कर रही है reservation का मुद्धा यह तो clear cut एक सामाजिक मुद्धा है cast वगारा जिसको politics में यूज किया गया नील समेल सर कह रहा है कि हमने chapter हमने पढ़ा again कहां politics chapter में protests, social movements, जितने हक की लड़ाई चल रही है, right movements सारी सामाजिक चीजे हैं लेकिन politics में यूज होती है pressure group, लोग ही कठ्थे हो जाते सरकार पर दबाव बनाते हैं and nation, सबसे बड़ी बात जो आप सब लोग ही कठ्थे होगे, आपने एक देश बना दिया, वो भी क्या है, सामाज ही कठ्था हुआ, सामाज ही कठ्था हुआ कहते हैं, चलो हम मिलके एक नई politics, या फिर एक नई political unit बनाते हैं, ठीक है जी nation बना दिया आपने, secularism secularism को Paul Science वाले कैसे define करते हैं, मैं आपको बताया था, कैसे define करते हैं कि जब सामाज से withdraw करेगा, क्या, when religion will withdraw from society that is secularism, कि वो था अपना broader वाले secularism and Paul Science वालों का क्या था, when religion will withdraw from political life, ठीक है, political life से जब religion withdraw करता है, तो secularism कहलाता है, ओके and बाकी एक अपने पास concept है citizenship, कि आम नागरिक जो एक सामाज में exist करता है किसी को आप बोल रहे हो citizen है, किसी को नहीं बोल रहे हो, ठीक है ठी, जो आपकी यहाँ पे देश में almost पैदा हुआ है, वो नहीं है, ठीक है, citizenship के concept में हम वो पढ़ते हैं, तो एक बार quick revision करते हैं इसकी, ठीक है, कि social policies कैसे जुड़ती है, पहले आपने बताना है कि birth, social का ही politics में है, Marx का आपने बताना है कि communism की बात करता है, Weber का बताना है कौन से कौन से ideas लिए, Paletomoss का, Michaels Mills की बात करने है, oligarchy, democracy, Parsons ने G में politics को डाला, Wallace T. ने बताया कि किस तरह से international level की politics में समाज को यूज कर रहे हैं, समाज को shape कर रहे हैं, Colmans ने बताया कि developing area की ही politics है, David Eastern ने यूज किया, ethnicity, caste, gender, social class, religion, political parties यूज करती रहती हैं, ठीक है अपने इंडिया के point of view से, reservation, क्या है, समाजिक चीज है, लेकिन politics में use हो रही है, protest, social movements, right movements, हक की लडाई वाली, जो अधिकारों की लडाई, सब ही क्या चल रहे हैं, politics हो रही है, pressure group, देश बनाया आपने, secularism की बात करी हैं, citizenship की बात करी हैं, अपने, यह सब क्या चीज़े हैं, आपकी social चीज़े हैं, लेकिन politics में नजर आती है, okay, again you can take a break here, revise, देखो, एक बार ही में याद कभी नहीं होगा, यह सब चीज़ें आपको अभी mains में जाके यूज करनी है, थोड़ा time है भी, तो इसलिए इसको बार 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 पढ़ते जाओगे, तो चीज़ें याद रहेंगी, वैसे भी हम ना यह चीज़ें हैं, marks, weber, etc, हमने बहुत बार अपने syllabus में पढ़नी है, syllabus हमारा relatively छोटा है, बार बार revise हो जाता है, तो और हमने जो पढ़ेंगे, उसको हम interchangeably यहां का माल, वहां वहां का माल, यहां यूज करते रहेंगे, तो वैसे ही आपको और पक्का हो जाएगा, ठीक है री, तो social and entrepreneurship,